अगर आपने कोई फेसबुक अकाउंट बनाया हुआ है और आपके उस अकाउंट में आपने अपना कोई email id ऐड किया हुआ है, यानी कि आपने कोई अपना email id लिंक किया हुआ है, या फिर आपने कोई ईमेल के ज़रिए अपना फेसबुक अकाउंट क्रिएट किया हुआ था और अब जो है आपके पास वो ईमेल नहीं है और आपके पास एक नया ईमेल है और आप ये चाहते हैं कि आप अपने उस पुराने ईमेल को रिमूव करके एक नया ईमेल ऐड कर दें, यानी कि सिंपली आप अपने पुराने ईमेल को चेंज करना चाहते हैं और अपना एक नया ईमेल ऐड करना चाहते हैं, तो फिर आपको कैसे ये प्रोसेस करना है ये जानने के लिए आप इस वीडियो को अंत तक देखते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो अपने फेसबुक अकाउंट में अपने email id को चेंज करने के लिए आप सबसे पहले अपना फेसबुक ऐप ओपन कर लें और आपने लॉगिन नहीं किया हुआ है यहाँ पर तो फिर आपको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको सबसे ऊपर में राइट साइड कॉर्नर में आपको तीन लकीरें दिखेंगी या फिर आपको अपना डीपी दिखेगा, तो उसके ऊपर आपको टैप करना है। आप जैसे उसके ऊपर टैप करते हैं वैसे आपके सामने एक मेन्यू का पेज खुलेगा और मेन्यू के पेज खुलने के बाद आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। आप जैसे ही थोड़ा सा स्क्रॉल करते हैं वैसे आपके सामने सबसे नीचे में सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको सिंपली इसके ऊपर टैप करना है। आप जैसे इसके ऊपर टैप करते हैं वैसे आपके सामने एक सेटिंग्स का ऑप्शन आता है, तो आपको यहाँ पे सेटिंग्स वाले ऑप्शन के ऊपर टैप कर देना है। और जब आप इस ऑप्शन के ऊपर टैप कर देते हैं उसके बाद आपको यहाँ पर एक अकाउंट का सेक्शन दिखेगा जहाँ पर पर्सनल इन्फॉर्मेशन लिखा हुआ है, तो आपको सिंपली इसके ऊपर टैप करना है। आप जैसे इसके ऊपर टैप करते हैं वैसे आपका ये पेज खुल जाता है पर्सनल इन्फॉर्मेशन का। और इस पेज में आने के बाद आपको यहाँ पर कॉन्टैक्ट इन्फो का एक ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको इसके ऊपर अगेन टैप करना है। आप जैसे इसके ऊपर टैप करते हैं वैसे आपके जितने भी ईमेल्स आपके फेसबुक अकाउंट से जुड़े हुए हैं वो सारे के सारे यहाँ पे शो होने लगेंगे। तो अब आपको जिस भी ईमेल को रिमूव करना है उस ईमेल को रिमूव करने से पहले आपको एक नया ईमेल या फिर कोई फ़ोन नंबर ऐड करना होगा। अगर ऐसा आप नहीं करते हैं तो फिर आप उस ईमेल को रिमूव नहीं कर पाएंगे। तो एक नया ईमेल ऐड करने के लिए आपको इस ऐड ईमेल वाले ऑप्शन के ऊपर टैप करना है और अगर आपको एक नया फ़ोन नंबर ऐड करना है तो फिर आपको यहाँ पर ऐड फ़ोन नंबर वाले ऑप्शन के ऊपर टैप करना है। तो हम ऐड ईमेल वाले ऑप्शन के ऊपर टैप कर लेते हैं और ऐड ईमेल एड्रेस वाले ऑप्शन के ऊपर टैप करने के बाद हमारे सामने एक पेज खुल जाता है जहाँ पर हमें वो ईमेल टाइप करना है जो कि हम यहाँ पर ऐड करना चाहते हैं। तो चलिए हम अपना एक ईमेल यहाँ पे एंटर कर लेते हैं और यहाँ पे हमने अपना ईमेल टाइप कर लिया है। ईमेल टाइप करने के बाद यहाँ पर ऐड ईमेल वाले ऑप्शन के ऊपर आपको टैप करना है। आप जैसे इसके ऊपर टैप करते हैं वैसे आपका मैनेज कॉन्टैक्ट इन्फो वाला पेज अगेन खुल जाता है और यहाँ पर आपको कंफर्म करने के लिए बोला जाता है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन नज़र आता है जहाँ पे लिखा हुआ है कन्फर्म, जिसका मतलब ये है कि फेसबुक आपको ये बोल रहा है कि आपने जो भी ईमेल अभी ऐड किया है वो पेंडिंग में है, आपको इसे कंफर्म करना होगा। तो चलिए हम कंफर्म वाले बटन के ऊपर टैप करते हैं और इसे कंफर्म कर लेते हैं। तो जैसे हम इसके ऊपर टैप करते हैं वैसे हमारे इस ईमेल के ऊपर एक कंफर्मेशन कोड भेज दिया जाएगा। तो उस कोड को वहाँ से कॉपी कर लेना है और यहाँ पर लाके पेस्ट कर देना है और फिर कंफर्म वाले बटन के ऊपर टैप करना है। आप जैसे इसके ऊपर टैप करेंगे वैसे आपका ये ईमेल ऐड हो जाएगा और इस प्रकार से आप अपने ईमेल को ऐड कर लेंगे। और अपने ईमेल को ऐड करने के बाद और अपने इस ईमेल को ऐड करने के बाद आपको अपने पुराने ईमेल को रिमूव करना है। तो फिर आपको उस ईमेल को रिमूव कैसे करना है उसके बारे में हम आपको बताते हैं। तो उस ईमेल को रिमूव करने के लिए आपको सबसे पहले उस ईमेल के ऊपर टैप करना है। आप जैसे उस ईमेल के ऊपर टैप करते हैं वैसे आपके सामने एक रिमूव का ऑप्शन दिखेगा, आपको सिंपली उसके ऊपर टैप करना है। आप जैसे उसके ऊपर टैप करते हैं वैसे आपके सामने एक नया पेज खुलेगा, जहां पर अगेन आपको वो ईमेल नज़र आएगा जिसे आप रिमूव करना चाहते हैं। तो फिर आपको उस ईमेल के नीचे में आपको रिमूव का एक ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आपको सिंपली उसके ऊपर टैप करना है। आप जैसे उसके ऊपर टैप करेंगे वैसे आपके सामने एक और पेज खुलेगा, जहां पर आपको ब्लू कलर के बॉक्स में रिमूव ईमेल लिखा हुआ नज़र आ रहा होगा। आपको सिंपली उसके ऊपर टैप करना है। आप जैसे उसके ऊपर टैप करते हैं वैसे आपका वो ईमेल जो है वो रिमूव हो जाता है। और इस प्रकार से आप ये समझ गए होंगे कि कैसे आप अपने पुराने ईमेल को चेंज करके अपना एक नया ईमेल ऐड कर सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को रखते हैं बस यहीं तक, मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में।